क्या महराश्ट में वाकई सत्ता का परिवर्तन देखने को मिल रहा है और क्या महराश्ट में अगर सत्ता का परिवर्तन हो जाता है यानि की एकनाच शिंदे अपने विधायकों के साथ बीजेपी को छोड़ अगर वापस उद्दव ठाकरे की तरफ चले आते हैं तो क्या महराश्ट में एक बार फिर उद्दव ठाकरे के हाथ में सीम कमान आती नजर आएगी और महराश्ट में जो लगातार सियासी फिरवदल हम देख रहे हैं महराश्ट में जिस तरीके की स्थतियों को हम देख रहे हैं वो जाहिर तोर पर ये बताता है वो ये साफ तोर पर बताता है कि क्या वहाँ पर एकनाश शिंदे और तमाम विधायकों को मंत्री मंडल में जगा नहीं मिल पा रही है नमस्कार मैं हूँ राहुल शर्मा आप देख रहे हैं स्पेनाई न्यूस और स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में और बड़ी खबर की शुरुवात इस वक्त हम कर रहे हैं महराश्ट से जैसे जैसे साल 2024 के लोकसभा चुनाव नजदीख आ रहे हैं जैसे जैसे इस साल कई राज्यों में होने वाले विधान सभा चुनाव नजदीख आ रहे हैं वैसे वैसे महराश्ट की अगर बात करें तो वहां पर सियासी उठा पतक जा रही है ये तक कहा जा रहा है कि महाराश्ट में भी दोबारा चुनाव हो सकते हैं या दोबारा चुनाव होने की आशंका है ये बात उद्दव ठाकरे की तरफ से की गई दरसल अपने दर्शकों को वता दें कि उद्दव ठाकरे काफी समय से इंतजार कर रहे थे कि महाराष्ट में कब सत्ता का परिवर्तन हो और सीधे तोर पर एकनाथ शिंदे जो उद्दव के साथ में जुड़े वेते जो उद्दव ठाकरे के साथ थे सीधे तोर पर देखने को मिला कि कहीं ना कहीं उनका रास्ता एकनाश शिंदे का और तमाम विदायकों का अब अलग होता नजर आ रहा है क्योंकि बीजेपी का अगर हम जिकर करते हैं तो मंत्री मंडल में जिस तरीके से बीजेपी के विदायकों को जादा जगा दी जा रही है या जादा तोर पर बताता है वो ये साफ तोर पर बताता है कि क्या वाकई महराश्ट में एक बहुत बड़ा परिवर्तन देखने को मिला और सीधे तोर पर मैं उद्व ठाकरे का अगर जिकर कर रहा हूं तो ये समझेगा कि जो अभी हाली में सर्वे सामने आएं या जो सर्वे अभी हाली में करवाए गएं वो कहीं न कहीं ये बताते हैं वो कहीं न कहीं ये जाहिर तोर पर दिखाते हैं कि क्या आने वाले वक्त में क्या आने वाले समय के अंदर उदव ठाकरे के हाथ में ही सीम कमानाती नजर आएगी हाला कि जो महराश्च की जनता है वो उदव ठाकरे को सबसे जादा सपोर्ट कर रही है समर्तन कर रही है और यह तक कहा जा रहा है कि एकनाज शिंदे और देवेंद फणवीज के भी जिस तरीके के इस्ततियां है वो जाहिर तोर पर ये बताती कि शायद कहीं ना कहीं जो घटना करम हम देख रहे हैं वो उपर नीचे हो रहा है यानि कि शिंदे और तमाम विदायक जो एक मार को ये कहते हैं कि हम बीजेपी के साथ हैं जैवीरू की दोस्ती की मिसाल दी जाती है दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि यही जो विदायक हैं यही एकनात जो शिंदे हैं ये सीदे तोर पर जो हालात इस वक्त हम देख रहे हैं वो समर्थन जो है वो कर रहे हैं उदव ठाकरे का तो वाकई परदे के पीछे क्या एकना शिंदे और तमाम विदायक अगर उदव के साथ हाथ मिला रहे हैं तो महराष्ट में क्या बीजेपी को एक बड़ा जटका लगता नजर आएगा आज के लिए तहीं आप से फिर दोबार मुलाकात होगी तब तक के लिए जा दीजे नमस्कार